Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम हमारे chapter का पहला टॉपिक पढ़ेंगे जो है Kalpattu Village. Kalpattu Village, इस टॉपिक का नाम सुनते से सबसे पहले आपके मन में सवाल आता होगा, Kalpattu Village कहां पे है? अब कौन-कौन गया है Kalpattu Village, वो हाथ ऊपर करेंगे, ठीक है। हो सकता है आप में से कोई भी ना गए हो। तो Kalpattu Village कहां है पहले देखो जरा। तो वेयर is Kalpattu Village, इस चीज को समझते हैं हम। तो ये हमारा प्यारा देश, ठीक है, हमारा अपना भारत। अब इंडिया में क्या है, इंडिया में आप देखोगे तो नीचे जो सदर्न स्टेट्स हैं, साउथ में एक स्टेट है हमारा तमिलनाडु, ठीक है। ये तमिलनाडु स्टेट में क्या है, तमिलनाडु स्टेट में कोस्टल रीजन पे, कोस्टल रीजन समझते हो क्या होता है? जैसे ये समुद्र है ना, तो समुद्र के पास वाला जो एरिया रहता है इसे कहते हैं कोस्टल रीजन, ठीक। तो कोस्टल रीजन में, तमिलनाडु के पास कोस्टल रीजन में क्या है, एक गांव है, जिस गांव का नाम क्या है, जिस गांव का नाम है कलपट्टू। और कलपट्टू गांव के बारे में हम क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि पूरे chapter में जो भी कहानियां आप पढ़ोगे वो सारी कहानियां कहां की है, Kalpattu Village की है। सारे लोग Kalpattu Village के आएंगे, सारे लोगों के साथ साथ में उन्होंने क्या किया क्या नहीं किया, वो सारी चीजें भी आपको Kalpattu Village के बारे में ही जानने को मिलेगी। तो इस सेंस में Kalpattu Village क्या हो गया, एक बहुत इंपॉर्टेंट गांव हो गया, इसे पढ़ना इसे समझना बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। देखिए तो village that's close to the sea coast in Tamil Nadu, ठीक है। ये तमिलनाडु है, तमिलनाडु में यहाँ पे कोस्टल एरिया में एक गांव है कलपट्टू, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो अब क्या होता है, एक्टिविटीज इन दी विलेज, ठीक है। तो ये जो गांव है यहाँ पे क्या क्या होता है, देखो लाइवलीहुड समझना है, मैं chapter समझो, Rural Livelihood मतलब गांव में लोग कैसे रह रहे हैं, क्या कर रहे हैं। तो अब हम Kalpattu Village के रेफरेंस के साथ ही चीजों को जानते जाएंगे, समझते जाएंगे। तो लोग क्या करते हैं यहाँ पे, तो as in other villages here too there is non farm work such as making baskets, utensils, pots, ठीक है, ब्रिक्स, बुलक कार्ट्स एक्सेट्रा। तो जैसे क्या होता है दूसरे विलेज गांव में जिस तरह से काम होता है उसी तरह से यहां पे भी क्या हो रहा है, हमें जगह जगह क्या देखने को मिल जाएंगे, नॉन फार्म एक्टिविटीज परफॉर्म होते देखेंगे। नॉन फार्म एक्टिविटीज क्या होता है, मतलब ऐसे काम जो आ, खेती के नहीं है, ठीक है, खेती के अलावा, देखो गांव है तो गांव में खेती तो होगी, दिखती बात है, बाकी खेती के अलावा भी दूसरे काम होते हैं। क्या होते हैं दूसरे काम खेती के अलावा? तो as in other villages here too there is non farm work such as making baskets. Basket बनाई जाती है। बास्केट पता है कैसी बनाई जाती है? ये वाली प्लास्टिक वाली मत सोच लेना। आप देखोगे यहाँ पे क्या है, तो बैम्बू स्टिक्स से, ठीक है, दूसरे नेचुरल मटेरियल से बास्केट वीविंग का काम होता है। ये काम क्या है, नॉन फार्म एक्टिविटी में आ गया, बास्केट बना बना के बेचेंगे, ठीक है। और क्या है, तो there are people who provide services such as blacksmith, लोहार जो होते हैं, लोहार समझते हो क्या होता है, तो जैसे जो लोहे से सामान बनाते हैं ना, लोहे से क्या बनाएंगे वो, एक्स बनाएंगे, हथौड़ा बनाएंगे, सारी चीजें बनाएंगे। तो ब्लैकस्मिथ भी है यहाँ पे। तो बहुत सारे लोग हैं जो अलग अलग सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। तो there are people who provide services such as blacksmiths, nurses, teachers. Teachers तो हर जगह मिलेंगे, और टीचर्स नहीं होंगे तो देश कैसे बनेगा बताओ, ठीक है। तो टीचर्स, वॉशरमैन, वीवर्स, बार्बर्स, ठीक है, साइकिल रिपेयर, साइकिल रिपेयर की शॉप भी है, तो छोटे बच्चे जो साइकिल लेके जाते हैं, पंचर हो गई है अंकल, ठीक है, तो अंकल क्या करते हैं उसका फिर टायर सुधार देते हैं। तो इस तरह से क्या है, cycle repair, machine mechanics and so on. तो ये सर्विसेज प्रोवाइड करने वाली भी एक कैटेगरी जो आपको यहां पे देखने को मिलेगी। आगे क्या है, there are variety of small shops such as tea shops, grocery shop, barber shop, a cloth shop, a tailor and two fertilizer and sheet shops, ठीक है। तो अब ऐसा भी नहीं कि गांव बहुत ही पिछड़ा है कि यहाँ पे नेटवर्क ही नहीं मिल रहे हैं, ऐसे भी गांव होते हैं ना, ऐसा नहीं है, यहाँ पे आपको वैरायटी ऑफ सर्विसेज भी मिलेगी, अलग-अलग तरह के सर्विसेज मिल जाएंगे, तो शॉप्स देखने को मिल जाएंगे। अब इसमें क्या है, तो अभी शॉप्स में देखेंगे आप तो टिफिन सेंटर भी चल रहा है बाजू में ही, ठीक है, टिफिन सेंटर चल रहा है, इंडिविजुअल्स अपनी दुकान खोल खोल के बैठे हैं, सारी चीजें चल रही हैं। तो इस तरह से आप देखोगे तो गांव है, Rural Livelihood, तो रूरल एरिया में क्या है आप देखोगे, जैसे आगे क्या है, रूरल एरिया की अगर हम बात करते हैं तो the village is surrounded by low hills, paddy is the main crop that is grown in irrigated lands, most of the families earn a livelihood through agriculture. तो यहां पे क्या कह रहे हैं कि most of the families earn a livelihood through agriculture. तो नो डाउट गांव है तो रूरल एरिया में मेन एक्टिविटी एग्रीकल्चर ही रहेगा, रूरल एरिया में मेन काम जो लोग कर रहे होंगे वो खेती ही करेंगे, ठीक है। लेकिन आपने अभी आगे क्या देखा कि खेती के अलावा भी दूसरे काम होते हैं, जो हमने क्या किया, जो हमने डिस्कस किया कि हाँ खेती के अलावा भी ये ये काम हो रहे हैं और लोग इस तरह से परफॉर्म कर रहे हैं। तो these are the multiple works which people are performing, ठीक है, इन कलपट्टू। तो कलपट्टू एक गांव जो है वहां पर ये भी दूसरे काम हो रहे हैं, ठीक है। अब क्या है आगे अगर जैसे देखें तो there are some coconut groves around, cotton, sugarcane plantations are also grown and there are mango orchards, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, कॉटन और शुगर प्लांटेशन फील्ड्स भी आपको देखने को मिल जाएगी, स्पेलिंग सही कर लेना, ठीक है। उसके बाद में क्या, मैंगो, मैंगो ऑर्चर्ड्स मतलब क्या है कि आपको आम के बागीचे देखने को मिलेंगे। आम के बागीचे, कभी जाना आम के बागीचे में कितना मजा आता है। तो उस तरह से क्या है कि लोग खेती कर रहे हैं, खेती के साथ साथ में आपको कोकोनट ग्रूव्स भी देखने को मिल जाएंगे। तो आप देखोगे साउथ इंडिया में क्या कोकोनट्स जो रहते हैं तो कोकोनट्स को बेचा जाता है, फिर सारी चीजें की जाती है, मतलब फार्मिंग कर रहे हैं लोग उस चीज की। तो ये मैंने आपको एक ब्रॉड आउटव्यू दे दिया जो आपका पहला टॉपिक था chapter का, क्या Kalpattu Village कहां पे है, क्या होता है, कैसे होता है, वो सारा मैंने आपको समझा दिया। तो I hope आपको ये एग्जाम्पल से समझ में आया कि लोग क्या काम कर रहे हैं गांव में, सिर्फ खेती नहीं करते, खेती के अलावा भी क्या है, एक साइड इनकम इन सारी चीजों से आ रही है। उसके अलावा no doubt agricultural is a dominating work which is being performed in rural areas. गांव में खेती तो होती ही होती है, ठीक, गांव में खेती तो होती ही होती है। अब हम आगे क्या पढ़ेंगे सब्सिक्वेंटली वो भी समझ लो। तो let us now try to focus on the people of Kalpattu. अब कलपट्टू के जो लोग हैं ना, अब उनके ऊपर भी फोकस करते हैं हम कि वो लोग क्या काम करते हैं। Let us now try to focus on the people of Kalpattu, वो लोग क्या काम करते हैं। तो अब हम अलग-अलग एक एक इंडिविजुअल्स की, शेखर वगैरह जैसे सबकी कहानी से समझेंगे कि एक बड़ा किसान जो है वो क्या कर रहा है, एक छोटा किसान जो है वो क्या कर रहा है, एक, आ, मतलब कह सकते हैं मिडिल क्लास किसान जो है जिसके पास थोड़ी जमीन है, बहुत ज्यादा भी नहीं है और ऐसा भी नहीं कि है ही नहीं, जो एक मिडिल क्लास फार्मर है वो क्या कर रहा है। तो ये सारे लोग क्या कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, उस चीज पे अब हम क्या करने वाले हैं, फोकस करने वाले हैं आगे। फाइन, तो वो सारी चीजें हम पढ़ेंगे, समझेंगे। आई होप चीजें यहाँ तक क्लियर हैं, आपको किसी प्रकार का कोई डाउट नहीं है। अगर डाउट है तो क्या करना है, कमेंट सेक्शन आपका इंतजार कर रहा है। इसी के साथ हमारा वाला टॉपिक कंप्लीट होता है। Magnet brains पे क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स, चैप्टर्स के टॉपिक्स, सब टॉपिक्स, सारा सब कुछ सिस्टमैटिक वे में अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिसे आप क्या कर सकते हैं, बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, अपना सिलेबस घर बैठे कंप्लीट कर सकते हैं। आपको क्या करना है, आपको देखो अपना जो भी मोबाइल, लैपटॉप, टैबलेट है उसमें यूट्यूब चैनल पर या वेबसाइट पर जाके डायरेक्ट वीडियो लेक्चर्स को देखना है। फ्री ऑफ कॉस्ट देख सकते हैं आप, और ठीक है, सारे video lectures free of cost available है। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को भी बताइए magnet brains के बारे में। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में मिलते हैं अगले टॉपिक के साथ। Till then stay connected, keep learning with Magnet Brains. Thank you, thank you very much.